जेहन बंदे मात्रम सातियो मैं धर्मिन रगवन सी पुना एक नए वीडियो में आप सभी का बहुत-पहुत स्वाकत करता हूं सातियो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अतिती सिख्चकों को लेकर जिया सातियों, दस जून, अतिती सिक्चक सातियों के लिए एक बड़ा दिन हो सकता है जिया सातियों, और ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं, क्योंकि दस जून को प्रदेश वर के जो अतिती सिक्चक सातियें बाइ अपनी विपन्न मागों को लेकर लामबंद होने जा रहे हैं माँगे कौन सी उनपर चर्चा करेंगे और लामबंद होने से या प्रदर्शन करने से क्या कुछ प्रवाब पढ़ेगा उस पर भी आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे जी हां साथियो सातियुक बेदान सवा चुनाव से पहले अतिती सिक्षकों को लेकर पूर मुखमंत्री मानी सिरी सिवराज सिंग जी के दुवारा कापी कुछ गुषनाएं की गई थी जिसमें यदि हम देखें अभी तक मान्दे बृद्धी के अतिरिक्त किसी भी प्रकार की गोषना पर अमल नहीं किया गया है जैसे 25 पितिशा तारक्षन हो, सालवर शेवाएं हो या फिर हम यू कहें विवागी परिक्षा के माद्ध्यम से अतिती सिक्षकों का नियमिती करन हो जो भरती नियम है उनका सरली करन हो इस तरीके से यदि हम देखें तो किसी भी प्रकार की मांग अभी तक पूर नहीं हुई है अब उसी को लेकर जो अतिती सिक्षक साती हैं 10 जून को प्रदेश भर में एक साथ लाम बंद होने जा रहे हैं और पूर जोर तरीके से अपनी मांगे राज सरकार के सामने उठाने जा रहे हैं साथिव भर्तमान में DPI ने अतिती सिक्षकों की निप्ति प्रकिरिया को लेकर एक पत्रवी जारी किया है जिसमें नियू रेश्टेशन को लेकर निर्देश जारी की गए हैं और पूर्व से कारीरत अतिती सिक्षक साती अपनी जानकारी अपडेट करा सकते हैं अब बहुत सारे संगर्टन के जो पताधिकारी हैं अतिती सिक्षक सातियों के या लगवग जो अतिती सिक्षक साती है वो यह चाहते हैं कि नए रेश्टेशन न कराए जाए जो पूर्व से कारीरत अतिती सिक्षक साती हैं पहले उनकी ही सेवाओं को लेकर एक सुनिश्च रिचिता ते की जाए उसके बाद ही नए रश्टेशन कराया जाए योंकि ऐसे तो जो पूर्व से कारीरत अतिति सिक्चक्स आती हैं जीनकी सेवा हैं समाप की जा चुकी है, उनके साथ कुछ वही नहीं पाएगा, और साल दर साल नए जो अतिति सिक्चक्स आती हैं वह स्कू अलाकि यदि सभी अतिती सिक्षक साथी पुर्जूर तरीके से अपनी बात को रखते हैं तो निच्चत तोर पर जो राजसरकार है वो इनकी तरफ ध्यान आकर्शत करने के लिए मजबूर होगी और इनकी जो भी मांगे हैं वो पूर्ण की जा सकती है सबसे बड़ी मांग सालवर्क कारिकाल इसको लेकर राजसरकार निड़ने ले सकती है यदि पुर्जूर तरीके से प्रदर्शन के माध्यम से अतिती सिक्षक साथी अपनी बात रखने में सफल हो पाते हैं ताव दूसरा जो विविन भरती परक्षा है उनमें आरक्षन तै किये जाने को लेकर भी बोशनाय की गई थी पचास फिसत आरक्षन जैसे बड़ी वाते भी कही गई थी तो उन पर भी कोई न कोई नेर्ने राजसरकार ले सकेगी यदि प्रदर्शन सफलता पूर्वक कर पाते ह हैं पुर्जोर तरीके से अपनी वात को सासन के सामने रख पाते हैं कई वार होता यह है कि प्रदर्शन के लिए तैयारियां की जाती हैं लेकिन प्रदर्शन उस तरीके से नहीं हो पाता जिस तरीके से राजसरकार अपना ध्यानाकरसन उस प्रदर्शन की तरफ कर पाए त चाहे वो बिकासकंड इस्तर से हों, जला इस्तर से हों, मद्धिप्रदेस इस्तर से हों, जो भी आपको निर्देश दिये गए हैं, यदि आप अपना ववे से सवारना चाहते हैं, सुरक्चित करना चाहते हैं, तो निच्चित तोर पर आपको सांतिपूर्ण तरीके से अपन पंचात में जो भी गोशना की गई है उन पर कब तक राज सरकार अमल करती है और कब तक स्कूल सिक्चाइवाग उसके आधेश जारी करता है बहुत जल सेक्चिक सत्र 24-25 को लेकर अतिती सिक्चकों की निक्ति प्रिक्रिया को लेकर भी निर्देश जारी हो जाएंगे उसके आतिति सिक्चक साती है जैसा की खवरिया निकल कर आ रही है जोलाई से अप्रेख का यह सत्र दस-्माय का हने वाला है तो ऐसे मैं कहीं है अधिती सालवर अतिती सिक्चकों के कारी काल को लेकर उससे भी अतिती सिक्चक साती कापी जादा नाराज देख रहे हैं क्योंकि 30 अप्रेल को उनको सेवाओं से प्रतक कर दिया गया था मई और जून उन्हें घर बैटना पड़ा तो अब देखते हैं 10 जून को जो भी प्रदर्सन अतिती सिक्चक साती करने जा रहे हैं उनका क्या कुछ अपडेट आता है साती हम अतिती सिक्चक साती हों से संबंदे पलपल की जो अपडेट है हमारे चैनल पर साजा करते हैं और इस वीडियो को बनाने का मकसद भी यही रहा है ताकि बहुत से अतिती सिक्चक साती हो तक अधिक से अधिक अतिती सिक्चक साती हो तक यह बात पहुँचे कि जो भी प्रदरसन आप लोग करने जा रहे हैं सांतिपून तरीके से आप उसमें इस्सा जरूर ले क्योंकि ये आप का हक है और आपके भविस्ट की आगे की जो दिसा है वो ये तै कर सकता है यदि अभी नहीं तो कभी नहीं कुछ ऐसी इस्तिती हो जाएगी साथी ये था आज का महतून अपडेट जो की एतिती सिप्चकों को लेकर था मिलेंगे जल्दी नए अपडेट एब नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए जैहन जैवारत में दो